महाराष्ट्र के पूर्व मंत्री और सत्तारूढ़ एनसीपी के नेता baba siddique की हत्या की जिम्मेदारी लॉरेंस गैंग ने ले ली है। लॉरेंस गुजरात के साबरमती जेल में बंद है। मुंबई पुलिस ने कहा, लॉरेंस गिरोह के कथित सदस्य के नाम से सोशल मीडिया पर वायरल पोस्ट की जांच की जा रही है। इस बीच पोस्ट करने वाले शुभम लोणकर के भाई परवीन को पुणे से गिरफ्तार किया है। पुलिस ने परवीन को इस मामले का सह षड्यंत्रकारी भी बताया है। यह इस मामले की तीसरी गिरफ्तारी है। वहीं शुभम की तलाश जारी है। बता दें कि इस साल अप्रैल में अभिनेता सलमान खान के घर के बाहर फायरिंग हुई थी, उसमें भी लॉरेंस गिरोह के लोग गिरफ्तार हुए थे। मुंबई पुलिस ने दो आरोपियों को कोर्ट में पेश कर चौदह दिन की हिरासत मांगी है। पुलिस ने कहा, इस हत्याकांड का अंतर्राष्ट्रीय एंगल भी जांचा जा रहा है। कोर्ट ने हरियाणा निवासी गुरमेल सिंह, जो तेईस वर्षीय हैं, और उसे इक्कीस अक्टूबर तक पुलिस रिमांड पर भेज दिया है। वहीं यूपी निवासी दूसरे आरोपी ने खुद को नाबालिग बताकर बचने की कोशिश की। कोर्ट ने पुलिस को मेडिकल जांच में उम्र पता लगाने के निर्देश दिए हैं। हालांकि आधार कार्ड पर उसकी उम्र इक्कीस साल है। इस मामले का तीसरा हमलावर शिव कुमार गौतम उर्फ शिवा फरार है। उसकी तलाश में पंद्रह टीमें बनाई गई हैं, जो महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश सहित कई राज्यों में दबिश दे रही हैं। बताया जा रहा है कि शिवा और दूसरा आरोपी यूपी के बहराइच के हैं। दोनों का कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं है। हत्या की सुपारी शिवा को दी गई थी और वह अभी फरार है। हमलावरों से अट्ठाईस जिंदा कारतूस मिले हैं। शिवा कुछ साल से पुणे में स्क्रैप व्यापारी के यहां काम कर रहा था। इस साल होली के बाद उसने दूसरे आरोपी को भी बुलाया। गुरमेल हरियाणा के कैथल का है। उसने अपने दोस्त के भाई की सुए से बावन बार वार कर हत्या कर दी थी। हरियाणा की जेल में वह लॉरेंस गैंग के गुर्गे से संपर्क में आया था और जमानत के बाद मुंबई चला गया था। इस बीच अभिनेता सलमान खान की सुरक्षा बढ़ा दी गई है, क्योंकि लॉरेंस गैंग ने ही उन्हें धमकी दे रखी है। मुंबई क्राइम ब्रांच ने बताया कि सुपारी किलिंग से लेकर कारोबारी और सियासी प्रतिद्वंदता सहित सभी पहलुओं पर जांच की जा रही है। सिद्दीकी को एक बस्ती की पुनर्वास परियोजना को लेकर भी धमकी मिली थी। इस बीच पता चला है कि गुरमेल और दूसरा आरोपी करीब एक महीने पहले से कुर्ला में रह रहे थे। दोनों ने कुर्ला में चौदह हजार रुपए में किराए पर फ्लैट लिया था। फ्लैट दिलाने वाले की पहचान मोहम्मद जिशान अख्तर के तौर पर हुई है। सिद्दीकी का रविवार को राजकीय सम्मान के साथ सुपुर्दे खाक कर दिया गया। डिप्टी सीएम अजीत पवार, सांसद सुप्रिया सुले, अभिनेता सलमान खान सहित कई नेताओं और सितारों ने उनके घर पहुंचकर श्रद्धांजलि दी।
उधर महाराष्ट्र के मंत्री छगन भुजबल ने कहा, सिद्दीकी को वाई प्लस सिक्योरिटी मिली थी। पुलिस ने कहा कि तीन गार्ड की सामान्य सुरक्षा दी गई थी।